नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Laxmikanth का चैप्टर 74 चल रहा है। चैप्टर 74 वोटिंग बिहेवियर की पहली वीडियो में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। वहां पे मैं आपको मीनिंग, सिग्निफिकेंस और डिटर्मिनेंट समझा चुका हूं वोटिंग बिहेवियर के। Finally role of media in elections and voting behaviour के बारे में जल्दी से हम लोग इस वीडियो में खत्म करेंगे। बेसिकली इतना ही हम लोग मीडिया का क्या रोल है इलेक्शंस में, इसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। सबसे पहला जो रोल है मीडिया का वो है इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन। इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन, देखिए जितने भी लोग एक इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले रोल कौन-कौन है, मतलब लोग कौन-कौन से हैं, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, वो लोग जो इलेक्शंस कंटेस्ट कर रहे हैं, पॉलिटिकल पार्टीज तो हो ही गई, साथ साथ जो लोग वोट डाल रहे हैं वो भी तो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इन सब लोगों को किसी ना किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है, उस इंफॉर्मेशन को इन लोगों तक पहुंचाना ये काम है मीडिया का। ठीक है भाई। उसके बाद मीडिया का जो काम होता है ना, वो कब शुरू हो जाता है? जैसे ही अनाउंसमेंट ऑफ इलेक्शंस होता है तब से शुरू हो जाता है। और इनफैक्ट मीडिया का काम देखिए परमानेंट है, मीडिया का काम अभी रुकता नहीं है। लेकिन इलेक्शंस के रिस्पेक्ट में मीडिया का काम एट दैट वेरी मोमेंट शुरू हो जाएगा जिस समय पे इलेक्शन का अनाउंसमेंट होगा। उसके बाद नॉमिनेशन के समय पे भी मीडिया कवर कर रहा होगा, जब डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी होगी तो भी मीडिया कवर कर रहा होगा, कैंपेनिंग कर रहे होंगे जब पॉलिटिकल पार्टीज तो भी मीडिया कवर कर रहा होगा, तो मीडिया बताएगा कि भाई इस पॉलिटिकल पार्टी ने ये वादा किया, इसने ये वादा किया। सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स में भी जब पोलिंग होगी एक्चुअल, जब काउंटिंग होगी वोटिंग की, और मैंने तो आपको बताया कि जब वोटिंग की काउंटिंग हो रही होती है और जब पोलिंग हो रही होती है तो उस समय पे एक पर्टिकुलर पोलिंग बूथ में कोई ना कोई मीडिया वाला प्रेजेंट होता ही है, और जब रिजल्ट डिक्लेयर किए जाते हैं तब भी मीडिया वाले प्रेजेंट होते हैं। इन सब प्रोसेस के दौरान जो मीडिया पर्सन्स होते हैं वो वहां पे रहते हैं। रीजन बीइंग कि इन सब चीजों का वाइडेस्ट सर्कुलेशन चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक खबर पहुंचती रहे। फिर भाई मीडिया के और भी बहुत से रोल हैं। जो वोटर होता है ना भाई, इलेक्शन क्या है, ये कब होते हैं, कहां कैसे होने हैं, इन सब चीजों के बारे में जो बेसिक इंफॉर्मेशन है ना वोट डालने वाले पर्सन के पास, वो कौन पहुंचाएगा? मीडिया पहुंचाएगा। मान लीजिए इलेक्शन के दौरान लास्ट मिनट पे कोई नया, आप कह सकते हो कि अनाउंसमेंट आ गया, ओके भाई, कोई मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का मान लीजिए वायलेशन होता है, इलेक्शन एक्सपेंडिचर और इलेक्शन में जो एक्सपेंडिचर से related instructions election commission of India issue करता है, और केवल वो एक्सपेंसेस नहीं जो वो इंस्ट्रक्शंस नहीं जो मैंने यहाँ पे पढ़ाए हैं आपको, कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज भी अगर कहीं एक्सपेंडिचर में फ्रॉड दिख रहा होगा तो लोकल लेवल पे भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो ऑफिशियल्स हैं वो नियम कानून निकालते रहते हैं। अगर इनका वायलेशन होता है, कोई अनटॉवर्ड इंसिडेंट होता है, तो बूथ कैप्चरिंग के कहीं चांस लग रहा है, कहीं लग रहा है कि भाई झड़प चल रही है, लड़ाई चल रही है, तो इस चीज के बारे में जो इन्फॉर्मेशन होती है वो लोगों तक तो पहुंचाता ही है मीडिया, इलेक्शन कमीशन तक भी पहुंचाता है। देखिए इलेक्शन कमीशन एक ऑर्गेनाइजेशन है, बट ऐसा थोड़ी ना है कि इलेक्शन कमीशन के पास अनलिमिटेड मैन पावर है। अरे भाई इलेक्शन कमीशन की भी एक हद है, ठीक है ना। पोलिंग बूथ में हर जगह इलेक्शन कमीशन वाले प्रेजेंट हैं, ग्राउंड में प्रेजेंट है, बट हर जगह थोड़ी ना इलेक्शन कमीशन प्रेजेंट है।
लेकिन मीडिया लिटरली हर जगह प्रेजेंट है। ओके, जो मीडिया होता है उनके अपने सोर्सेज होते हैं, वो कहीं ना कहीं से उनके पास इंफॉर्मेशन पहुंच जाती है। ये इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाना और इस न्यूज कवरेज के थ्रू कहीं ना कहीं पहले इलेक्शन कमीशन के पास भी इंफॉर्मेशन, अगर कोई चीज गड़बड़ होती है तो मीडिया के थ्रू ही पहुंचती है। और कहीं ना कहीं यहां पे आप ये भी समझिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आपसे बताया ही है मैंने कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो भी नॉमिनेशन फाइल करवाता है किसी कैंडिडेट से, तो उस कैंडिडेट के क्रिमिनल रिकॉर्ड, उस कैंडिडेट का एजुकेशनल रिकॉर्ड, उस कैंडिडेट का फाइनेंशियल रिकॉर्ड, ये सबमिट होता है। अब ये जो न्यूज़पेपर और न्यूज़ चैनल वाले होते हैं ना, वो इन रिकॉर्ड्स को खंगालते हैं। अब आप बोलोगे ये रिकॉर्ड से न्यूज़ चैनल वालों को कैसे मिले? तो नॉमिनेशन करते वक्त जब वो कैंडिडेट अपनी इंफॉर्मेशन को सबमिट करता है, चाहे वो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हो, चाहे क्रिमिनल इंफॉर्मेशन हो, कोई भी उसके पर्टिकुलर्स हो, वो on the spot election commission of India अपनी वेबसाइट पे अपलोड करता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अपनी वेबसाइट पे अपलोड क्यों करता है? क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस देश के लोगों को ये बताना चाहता है कि भाई जो पर्सन वोट लड़ रहा है, जिसके लिए आप वोट डाल सकते हो आगे आने वाले समय में, उसके क्या फाइनेंसेस हैं, उसकी क्या पास्ट हिस्ट्री है, ताकि लोग डिसीजन को अपने हिसाब से ले सके। अभी हो सकता है कि लोगों के अंदर इतना दिमाग ना हो, या लोग उतने जागरूक ना हो, या लोगों के पास इतना टाइम ना हो कि वो ये सब चीजें जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे चेक करें। आप में से कितने लोगों ने वोट डाला होगा, लेकिन कभी आपने जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे चेक किया है कि भाई जिस कैंडिडेट के लिए आप वोट डाल रहे हो उसके क्या पास्ट फाइनेंसेस रहे हैं, उसके क्या पास्ट क्रिमिनल रिकॉर्ड्स रहे हैं? आपने नहीं डाला होगा, देखा होगा, ये ज्यादातर लोग नहीं देखते। लेकिन इन सब चीजों के ऊपर ध्यान दिलाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? न्यूज चैनल्स की, मीडिया आउटलेट्स की। वो कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर मीडिया आउटलेट्स ये काम करते हैं। ये अलग बात है दोस्तों कि कहीं ना कहीं आज की डेट में न्यूज़पेपर्स और मीडिया आउटलेट्स के ऊपर भी ये इल्जाम लगते रहते हैं कि भाई इनकी जो फंक्शनिंग है वो भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, इनकी जो फंक्शनिंग है वो भी ऑनेस्ट नहीं है। ओवरऑल देखा जाए तो न्यूज़पेपर्स, मीडिया चैनल्स सबकी गलतियों को पॉइंट आउट करते हैं, तो एक न्यूट्रल ओपिनियन बनने के चांस है। बट मीडिया बायस बहुत हद तक इलेक्शन के प्रोसेस को करप्ट भी कर सकता है, और कहीं ना कहीं मीडिया के ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि मीडिया भी बायस्ड है, बट उसके ऊपर अभी हम बात नहीं करेंगे। आगे आते हैं enforcement of the model code of conduct and other laws. देखिए आज के डेमोक्रेटिक और पॉलिटिकल लैंडस्केप में मीडिया का वॉच डॉग रोल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर पॉलिटिकल पार्टीज किसी भी प्रकार का मसल पावर, मतलब गुंडे भेज के, लोगों को मारपीट के, बूथ के बाहर खड़े होके, आप कह सकते हो डंडे के जोर पे या बंदूक के जोर पे काम करवा रहे हैं, तो इस चीज को रिपोर्ट करना मीडिया का काम है। पॉलिटिकल पार्टीज पैसा बांट रही हैं, फ्री दारू, नोट सौ सौ रुपए के, पाँच पाँच सौ रुपए के नोट बट रहे हैं, चिकन बट रहा है, मटन बट रहा है, इस तरीके की चीजें हो रही हैं, मनी पावर का प्रयोग कर रही हैं पॉलिटिकल पार्टीज, तो इस चीज को आइडेंटिफाई करना मीडिया का काम है। ठीक है भाई। और इलेक्टर्स जो कि वोट डालने जा रहे हैं, उनको एथिकल और इंड्यूसमेंट फ्री वोटिंग प्रैक्टिसेस के बारे में बताना, ये भी मीडिया का काम है। तो ठीक है, उसके बाद मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का कहीं पे वायलेशन होता है तो कहीं पे मान लीजिए कोई पर्सन कास्ट के नाम पे या रिलीजन के नाम पे या किसी और चीज के नाम पे गंदी गंदी स्पीचेस दे रहा है, गालियां दे रहा है, किसी दूसरे कैंडिडेट के ऊपर ऐसे इल्जाम लगा रहा है जो कि अनवेरीफाइड है। अभी कैंपेन में जगह जगह पे जाके पॉलिटिकल लीडर्स भाषण देते हैं, अभी उस भाषण में उसका जो कॉम्पिटिटर है दूसरा पर्सन, उसके ऊपर वो कोई इल्जाम लगा दे, पर इल्जाम सही होना चाहिए ना। अभी आपका भाषण 5000 लोग खड़े होकर सुन रहे हैं, इन 5000 लोगों को आपने झूठी इंफॉर्मेशन दे दी, तो इस बात को इंश्योर करना कि वो इंफॉर्मेशन झूठी है या सच्ची है, ये किसका काम है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। और अगर वो इंफॉर्मेशन झूठी है, एक झूठी अफवाह फैला रहा है कैंडिडेट इलेक्टोरल गोन के लिए, तो इसको मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन माना जाएगा और इसके बेसिस पे उस पर्टिकुलर कैंडिडेट को सस्पेंड भी किया जा सकता है। तो ऐसे केसेस में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन हुआ है, ये बात इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तक सबसे पहले कौन पहुंचा सकता है? मीडिया पहुंचा सकता है। ठीक है, और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन अगर कोई मीडिया चैनल रिपोर्ट करता है ना, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसको as a formal complaint receive करता है। मतलब अगर model conduct model code of conduct का कहीं पे भी वायलेशन हुआ है और इसकी खबर इलेक्शन कमीशन को किसी भी प्रकार से मिलती है, चाहे वो एक मीडिया रिपोर्ट से क्यों ना मिले, तो इलेक्शन कमीशन उसको एक फॉर्मल कंप्लेंट की तरह ही लेता है। ठीक है भाई, और कहीं ना कहीं पॉलिटिकली फंक्शनरीज और इलेक्टोरेट, जो लोग इलेक्शंस लड़ रहे हैं और जो लोग इलेक्शंस में लड़ने वालों के लिए वोट डाल रहे हैं, उनको मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में बताना, मीडिया और इलेक्शन से रिलेटेड बेसिक लॉज के बारे में बताना, और ये बताना कि इलेक्शंस के समय आपका कंडक्ट कैसा होना चाहिए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मीडिया के कंधे के ऊपर आती है। फिर बात करते हैं किसकी, compliance of election laws. Election laws media को भी रेगुलेट करते हैं। अब आप सोचिए, मीडिया अगर अच्छी है तो एक इलेक्शन ऑनेस्ट तरीके से हो रहा है, फेयर तरीके से हो रहा है, इस बात को इंश्योर कर रही सकती है मीडिया। लेकिन अगर मीडिया गड़बड़ है, अगर मीडिया बायस्ड है, तो मीडिया उल्टा भी कर सकती है। मीडिया एक इलेक्शन के रिजल्ट्स को एक गलत पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में लेके आ सकती है। तो हो सकता है एक पॉलिटिकल पार्टी ने किसी मीडिया हाउस को 100-200 करोड़ रुपए दिए और बोले कि तुम हमारे फेवर में कैंपेनिंग करो, और अगर वहां पे वो मीडिया हाउस के फेवर में आ जाता है तो ओवरऑल लोगों तक गलत इंफॉर्मेशन भी पहुंच सकती है। ठीक है भाई, तो कहीं ना कहीं मीडिया के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वो सही रहे, लेकिन अगर मीडिया गलत करता है तो उसको रेगुलेट करने की ताकत भी इलेक्शन कमीशन के पास है। तो भाई इलेक्शन के हर स्टेज में मीडिया पसंद है, और अगर इलेक्शन के हर स्टेज में मीडिया प्रेजेंट है, एक्टिव है, तो कुछ laws election commission of India के मीडिया के ऊपर भी अप्लाई होंगे। तो मतलब मीडिया को भाई कुछ लॉ को मानना पड़ेगा, तो इलेक्शन के दौरान वो कुछ भी नहीं बोल सकते। कौन कौन से लॉज को मीडिया को मानना पड़ेगा, इसको यहां समझने की कोशिश करते हैं। पहला, section 126 of representation of people act, RPA 1951 क्या बोलता है? It prohibits displaying any election matter by means of cinematography, television or similar other apparatus during the period of 48 hours ending with the hour fixed for the conclusion of poll. देखिए, जिस घंटे में पोलिंग प्रोसेस खत्म हो रहा है उस घंटे से 48 घंटे पहले तक का जो भी पोलिंग प्रोसेस है उसको किसी भी प्रकार से मीडिया कवर नहीं करेगा, ना मीडिया ऑडियो के थ्रू, ना ही मीडिया किसी वीडियो के थ्रू, किसी भी अपरेटस के थ्रू। जिस घंटे में वोटिंग प्रोसेस खत्म हुआ है उससे 48 घंटे पहले की जो मीडिया रिपोर्टिंग है वो नहीं करेगा कौन? मीडिया। किसके through? Section 126 of the representation of people act 1951। अगली चीज क्या है? Section 126 A of the representation of people act 1951 ये क्या बोलता है? It prohibits conduct of exit poll and dissemination of the results during the period mentioned therein, that is the hour fixed for the commencement of the poll in the first phase and half an hour after the time fixed for the close of the polls for the last phase in all state and union territories. देखिए, मैंने आपको इस बात बताई थी कि नॉमिनेशन फाइल करने कैंडिडेट्स पहुंचेंगे रिटर्निंग ऑफिसर के पास। नॉमिनेशन फाइल करने के बाद एक हफ्ते तक रिटर्निंग ऑफिसर डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी करेगा। उसके बाद जो नॉमिनेटेड कैंडिडेट्स इलेक्ट किए जाएंगे उनके पास चांस होगा कि वो दो दिन में अपने कैंडिडेचर को विड्रॉ कर सकते हैं। ये दो दिन बीतने के बाद फिर कैंपेन शुरू होगा एक पॉलिटिकल पार्टी का, और इस कैंपेन को एक्सटेंसिवली कवर करती है मीडिया। याद रखिएगा, कैंपेन एक्सटेंसिवली खत्म, एक्सटेंसिवली कवर करती है मीडिया। जैसे ही कैंपेन खत्म होगा उसके कुछ दिन बाद शुरू होगा क्या? उसके कुछ देर बाद या कह लीजिए अगले दिन शुरू होगा first phase of commencement of poll. जब पोलिंग डे होता है ना, फर्स्ट डे हो, सेकंड डे हो, थर्ड डे हो, फोर्थ डे हो, पोलिंग के दौरान मीडिया और कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स कुछ नहीं बोल सकते। जब पोलिंग कैंपेनिंग के दौरान मीडिया अपनी रिपोर्टिंग कर सकती है और वो कैंडिडेट्स भी जगह जगह पे पॉलिटिकल रैलियां कह के अपनी बातों को बता सकते हैं, लेकिन एक बार वोटिंग का पहला फेज शुरू हो गया, पहला दिन आ गया वोटिंग का, तो उस पहले दिन ऑफ वोटिंग से लेके जो पोल खत्म हो रहा है, पोल खत्म होने के आधे घंटे तक मीडिया कोई भी एग्जिट पोल नहीं करवाएगा। एग्जिट पोल मैं बता चुका हूं ना आपको कि भाई जो लोग इलेक्शन बूथ से निकल रहे होते हैं उनका ओपिनियन लिया जाता है कि इस बार आप कौन जीतेंगे, आपने किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट किया। ऐसे दस पंद्रह हजार लोग से ओपिनियन लिया जाएगा और उस ओपिनियन का एक रिजल्ट निकाला जाएगा, उसको छाप दिया जाएगा, इसको आप बोलोगे एग्जिट पोल। ठीक है, अभी अगर वोटिंग प्रोसेस के समय पर अगर आप इस तरीके का रिजल्ट छापते हो तो इलेक्शन जो वोटर्स हैं वो इन्फ्लुएंस हो सकते हैं। लेकिन एक बार इलेक्शन खत्म हो गया उसके बाद अब कितने भी एग्जिट पोल छापते रहो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि तब तक तो वोट पड़ चुके हैं, ओके, सबने वोट कर दिया। तो भाई इलेक्शन के फर्स्ट फेज से इलेक्शन जिस घंटे में खत्म हो रहा है उसके आधे घंटे तक इस टाइम पीरियड में भाई कोई भी एग्जिट पोल पब्लिश नहीं हो सकता। नेक्स्ट है section 127 A of the RPA Act 1951। The printing and publication of election pamphlets, posters, etc. is governed by its provisions which make it mandatory to bear on its face the names and addresses of the printer and the publisher.
तो भैया सेक्शन 127 ए 127 ए ऑफ आरपीए 1951 बोलता है कि भाई अगर आप इलेक्शन पैम्फलेट छाप रहे हो, पोस्टर छाप रहे हो, तो जो भी पार्टी इलेक्शन पैम्फलेट पोस्टर छाप रही है कहीं ना कहीं उसके ऊपर सेक्शन 127 ए के प्रोविजंस लागू होंगे। और ये प्रोविजंस क्या बोलते हैं कि भाई कहीं ना कहीं जिस प्रिंटर ने भी उस इलेक्शन पैम्फलेट को छापा है, जिस प्रिंटर ने भी उस पोस्टर को छापा है, उस प्रिंटर का और उस पब्लिशर का नाम उस पोस्टर में नीचे की तरफ लिखा होना चाहिए, ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पता चल सके कि ये कहां छप रहे हैं। और अगर कुछ गलत छप रहा है तो भाई प्रिंटर और पब्लिशर तो गया काम से, ठीक है। और उसका section 171 H of the Indian Penal Code, it prohibits incurring of expenditure on inter alia advertisement without the authority of contesting candidate. देखिए भाई, मीडिया एडवर्टाइजमेंट भी करती है। अभी न्यूज़पेपर छपेगा या टीवी पे कोई प्रोग्राम आ रहा है तो उसके बीच में प्रोग्राम आता रहता है ना, बीजेपी को वोट दीजिए, हमने इतना कुछ किया, कांग्रेस को वोट दीजिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस को, हमने इतना कुछ किया। तो ये एडवर्टीजमेंट है। इन एडवर्टीजमेंट के थ्रू ही ये मीडिया हाउसेस कमाते हैं। एडवर्टीजमेंट बहुत बड़ी चीज है। अब ये एडवर्टीजमेंट का जो खर्चा है ना, इस खर्चे को करने से पहले आप जिस कैंडिडेट का एडवर्टीजमेंट कर रहे हो उसकी अथॉरिटी आपको लेना जरूरी है, क्योंकि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर जो मैक्सिमम खर्चा है वो डिसाइडेड है। तो एक कैंडिडेट एक बड़ी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से आपका लड़ रहा है, उसके पास 70 लाख की लिमिट है, तो उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को बताना पड़ेगा कि भाई मैंने ये ये खर्चा किया और मेरा खर्चा 70 लाख से कम है। तो अभी कोई मीडिया हाउस अगर उस पर्टिकुलर पर्सन का एडवर्टीजमेंट करेगा तो पैसा लेगा, तो उस पर्टिकुलर पर्सन जिसका वो मीडिया हाउस एडवर्टीजमेंट कर रहा है उससे रिटर्न में वो लेगा, उसके बाद उसका एडवर्टीजमेंट करेगा, और वो जो एक्सपेंडिचर होगा ना एडवर्टीजमेंट का, ये ओवरऑल 70 लाख की लिमिट में काउंट होगा। तो ये नहीं हो सकता कि भाई 70 लाख की लिमिट को उस कैंडिडेट ने कहीं और इस्तेमाल कर लिया और वो जो इलेक्शन है वो मीडिया हाउस और तरीके से करे जा रहा है, एडवर्टीजमेंट मीडिया हाउस करे जा रहा है और उसका पैसा अलग से वो कैंडिडेट दे रहा है, ये नहीं हो सकता। समझ गया बात को? तो एक पर्टिकुलर कैंडिडेट का अगर एडवर्टीजमेंट हो रहा है तो उसके लिए रिटर्न में पहले परमिशन लेनी पड़ेगी उस पर्टिकुलर मीडिया चैनल को कि हाँ भाई हम आप तुम्हारा एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, उसके लिए जो पैसा होगा वो तुम्हारी जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर की लिमिट है ना उसमें काउंट होगा। वो लिमिट बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसीज, छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसीज, लोकसभा, एसएलए के लिए अलग अलग होती है। फिर बात करते हैं हम लोग किसकी, वोटर एजुकेशन एंड पार्टिसिपेशन की। देखिए जो बड़ी आप कह सकते हैं कि कंट्रीज है ना, हमारे देश जैसे यूएसए हो गया, इंडिया हो गया, यहाँ पे बहुत बड़ा इलेक्टोरेट है। खैर इंडिया का इलेक्टोरेट तो यूएस से भी बहुत बड़ा है, यूएसए सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है, बट उनसे 3 गुना आबादी है हमारे यहाँ, इनफैक्ट 3 गुना से भी बहुत ज्यादा। तो अब कहीं ना कहीं वोटर अवेयरनेस लाने के लिए, वोटर का पार्टिसिपेशन लाने के लिए बहुत जरूरी है कि भाई मीडिया इन्वॉल्व रहे। इलेक्शन कमीशन और मीडिया की रिलेशनशिप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मीडिया के थ्रू भी इलेक्शन कमीशन कभी-कभी अपने मैसेजेस को लोगों तक पहुंचाना चाहता है। और यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ चीजें लोगों तक पहुंचाना, जैसे कि रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, ईपीआईसी आइडेंटिटी प्रूफ कैसे बांटा जाता है, पोलिंग स्टेशन की लोकेशन क्या है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल कैसे होता है, पोल की टाइमिंग्स क्या क्या है, तो जिस समय पे आपको आके वोटिंग डालनी है, मनी पावर और मसी पावर का इस्तेमाल करता है कैंडिडेट्स के द्वारा, इसको कैसे हराना है, इस प्रकार की इंफॉर्मेशन बहुत एडवांस में उन लोगों के पास होना चाहिए जो कि उस दिन अपने वोट डालने जा रहे हैं। That person should be well informed जब वो वोट डालने जा रहा है किसी भी कैंडिडेट के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर वोटर एजुकेशन होगी तो कहीं ना कहीं ट्रू वैल्यू ऑफ डेमोक्रेसी होगी, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब क्या है कि भैया वो पर्टिकुलर पर्सन अपने मनपसंद कैंडिडेट के लिए वोट डाल रहा है। अभी अपने मनपसंद कैंडिडेट के लिए वोट डालने के लिए पहले तो उसको पता होना चाहिए कि उसके पास वोट डालने का अधिकार है और उस अधिकार का क्या एक्चुअली में मतलब है, और वो इस वोट डालने के एक्सरसाइज को, ताकत को इस्तेमाल करके क्या-क्या कर सकता है। इसके लिए मिडिल और मिडिल सॉरी मीडिया और सिविल सोसाइटी बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि मीडिया और सिविल सोसाइटी इलेक्टोरेट के अवेयरनेस लेवल को बढ़ाते हैं। और हमारे जैसा देश जहां पे हर साल 1 जनवरी को बहुत सारे लोग, और 1 जनवरी से पहले भी बहुत सारे लोग 18 साल से ज्यादा की उम्र पे हो रहे हैं, अभी वो 18 साल से ज्यादा उम्र की पे हो रहे हैं तो वोट डाल सकते हैं, उम्र उनकी कम है तो भाई वो वोट कैसे डालें, सही तरीके से डालें कि नहीं डालें, उसके बारे में जानकारी लेना बहुत जरूरी है। फिर भाई बहुत सारे लोग बिना पढ़े लिखे, बहुत सारे लोग बहुत दूर दराज के गांव बीहड़ इलाकों में रहते हैं, ट्राइबल इलाकों में रहते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के, सोशली वीकर सेक्शंस के लिए, जिनकी डेली लाइफ में वोट डालने की कोई कीमत ही नहीं है। उनको तो ऐसा लगता है कि हम किसी के लिए भी वोट डालें, हमारे हालात यहीं रहने वाले हैं। तो उनको यह समझाना कि नहीं भाई आपके हालात ये रहने वाले नहीं हैं, आप आके वोट डालिए, इसमें मीडिया बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, सिविल सोसाइटी भी रोल प्ले करती है, ठीक है भाई। तो फील्ड लेवल पे ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुंचना, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है? मीडिया के पास है। और कहीं ना कहीं इलेक्शन कमीशन ने बड़े-बड़े मीडिया हाउसेस के साथ इसलिए पार्टिसिपेशन भी किया है, और कहीं ना कहीं वो मीडिया को बोलते रहते हैं रेगुलरली, मीटर वीट कहते रहते हैं, मीडिया को बताते रहते हैं कि भाई आप सिटीजन्स को मोटिवेट करते रहो इलेक्शन में वोट डालने के लिए। मीडिया मोटिवेट भी करती है। ये जरूरी है कि मीडिया इम्पार्शियल तरीके से, न्यूट्रल तरीके से अपना काम करे। हालांकि अक्सर कर मीडिया के ऊपर ये इल्जाम लगता है कि मीडिया न्यूट्रल तरीके से काम नहीं करती। चलिए कोई बात नहीं, वो अलग बात है। फिर बात करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट मीडिया। देखिए, एक होती प्राइवेट मीडिया, एक होती गवर्नमेंट मीडिया। अभी जी न्यूज, आज तक, ये हो गई प्राइवेट मीडिया। दूरदर्शन, प्रसार भारती, ये हो गई आपकी government media. In fact All India Radio पे भी जो न्यूज आती है वो भी बेसिकली क्या है, गवर्नमेंट मीडिया। अब जब भी इलेक्शन रिलेटेड न्यूज को फैलाना है, लोगों को इलेक्शन के बारे में चीजें सिखानी है, तो यहां पे सबसे पहले लीड किसको लेनी पड़ेगी? सबसे पहले लीड लेनी पड़ेगी पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर्स को। क्योंकि सबसे पहली बात तो यह है कि जैसे पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर, तो DD News, Doordarshan, All India Radio, ये सब लोगों के पास फ्री में पहुंच रहा है। बस आपके घर में टीवी होना चाहिए, आपके पास दूरदर्शन पहुंच जाएगा, ऑल इंडिया रेडियो पहुंच जाएगा, रेडियो होना चाहिए। तो इस तरीके की चीजों के जो माध्यम है ना, जो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर्स हैं, इनकी पहुंच बहुत ज्यादा होती है। तो सबसे पहले तो ये जरूरी है कि ये जिस प्रकार से अप्रोच करते हैं न्यूज को, वो न्यूट्रल होना चाहिए, वो एडजेक्टिव होना चाहिए, ठीक है भाई।
तो इलेक्शन कमीशन के गाइडलाइंस को सबसे पहले तो ये पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर्स मारे, उसके बाद election commission has a fruitful arrangement with Prasar Bharati in providing free broadcast time on All India Radio and Doordarshan to recognise national state party so as to ensure a level playing field in elections. देखिए, जो हमारे देश में पॉलिटिकल पार्टी जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, जो नेशनल पार्टी है या स्टेट पार्टी है, इन नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी को इनकी पोल परफॉर्मेंस के हिसाब से election commission of India Doordarshan पे और ऑल इंडिया रेडियो पे अपने पॉलिटिकल प्रोग्राम को एडवर्टाइज करने का मौका देती है। इससे जो भी नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी है, सबको मौका मिलता है लोगों के सामने अपनी बातों को लाने का, जिससे आप कह सकते हो कि लेवल प्लेइंग फील्ड बनता है। क्योंकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज को मौका मिल रहा है, किसी एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को मौका नहीं मिल रहा है, तो इससे कंपटीशन की भावना आ रही है। साथ साथ प्रसार भारती और ऑल इंडिया रेडियो अपने इस काम से क्या कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं spreading voter education, voter awareness and educating the public about their voting rights and responsibilities of a great consequence to the inclusion of all in the electoral process. भाई ज्यादा से ज्यादा लोगों को खींच के लेके आना है ताकि वो आए और वोट डालें, और उनको वोट डालने के लिए खींच के लेके आना है तो वहां तक पहुंचने के लिए प्रसार भारती और All India Radio they are very important. ठीक है भाई। फिर प्रसार भारती और ऑल इंडिया रेडियो के साथ साथ election commission of India press information bureau, DAVP, national film development corporation, directorate of field publicity, song and drama division और बहुत सारे और स्टेट गवर्नमेंट और स्टेट इंफॉर्मेशन डायरेक्टोरेट्स के काम करने वाले लोग हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट, देखिए स्टेट इंफॉर्मेशन डायरेक्टोरेट्स और सेंट्रल इंफॉर्मेशन डायरेक्टोरेट्स, इंफॉर्मेशन से रिलेटेड जो भी डिपार्टमेंट है, इनके अंदर काम करने वाले बहुत से ऐसे फील्ड्स हैं, बहुत से ऐसे ऑफिसर्स हैं, बहुत से ऐसे इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स हैं जिसके थ्रू इलेक्शन कमीशन ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन को देश में बढ़ाने की कोशिश करता है, ज्यादा से ज्यादा लोग आके वोट डालें ये कोशिश करता है। यहाँ पे role of media in elections and voting behaviour खत्म होता है। Thank you for watching this video friends. Engagement के लिए लाइक और शेयर का बटन दबा देना।